आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो पिछली बार हमने 1971 तक देख लिया था, ठीक है, और अब हम इसके आगे की बात करेंगे, ठीक है। 1974-75 में क्या हुआ, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इंडो पाकिस्तानी वॉर पे हम सब समझ ही सके चुके थे, तो ये तो वही था ना कि जो कंटेंट नहीं था मतलब, तो मैंने ये पीपीटी में लगा दिया है। चलिए अब हम बात करते हैं emergency की। देखिए यहां पे दिक्कतें जो हैं वो बहुत ज्यादा हो गई थी। इलेक्शन हुए, ठीक है, 1972 में इलेक्शन हुए। आपको क्या लगता है कौन जीतेगा? भाई एक बात बताओ, 1972 के जो इलेक्शन होंगे, यहां पे indira gandhi ने एक अलग देश बना दिया है। आप समझ रहे हो, indira gandhi ने एक अलग देश बना दिया है पूरा का पूरा। 1971 में इलेक्शन हुए, सॉरी 10 मार्च में इलेक्शन हुए, और पॉपुलैरिटी indira gandhi की बहुत ज्यादा थी, 350 से ऊपर सीटें मिली। indira gandhi देखते ही देखते देश की हीरो हो गई। लेकिन ये इतना आसान है नहीं, प्रॉब्लम शुरू होगी। देखिए भले ही indira gandhi ने अलग देश बना दिया वो सब तो ठीक है, लेकिन देश में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स थी भाई। एक मूवमेंट होता है दिसंबर 1973 से लेकर मार्च 1974 तक ये मूवमेंट चलता है, जिसको नवनिर्माण आंदोलन बोला जाता है, ठीक है। और ये मूवमेंट शुरू होता है गुजरात में, बहुत इंपॉर्टेंट है। गुजरात में स्टूडेंट्स ने इसमें हिस्सा लिया, मिडिल क्लास ने इसमें हिस्सा लिया कि इकोनॉमिक क्राइसिस, करप्शन उस समय गुजरात में कांग्रेस की सरकार थी, इतना ज्यादा है कि क्या बताएं, हॉस्टल स्ट्राइक, पूरा राज्य हिल गया। और दोस्तों इतना जबरदस्त प्रोटेस्ट था कि क्या बताएं। अब indira gandhi के कट्टर प्रतिद्वंदी मोरारजी देसाई जो है वो प्रोटेस्ट पे बैठ गए, इनडेफिनिट फास्ट पे बैठ गए कि हम मूवमेंट को सपोर्ट करेंगे। और इसका पता है क्या नतीजा हुआ? अभी आप अक्सर देखते होंगे कुछ भी होता है तो सरकार इस्तीफा दे, मंत्री इस्तीफा दे, देना पड़ता है। अच्छा लगेगा कि अगर किसी के ऊपर आरोप लगे हैं उसके बावजूद उस पद पे बना हुआ है, लोग उखाड़ फेंकेंगे। लेकिन वो बात अलग है कि कितना भी यहां पे नेता चिल्ला ले तुमको इस्तीफा देना चाहिए, वो देता नहीं है। अन्ना हजारे का जब आंदोलन हुआ था तो कितना ये था कि सरकार को बर्खास्त करना चाहिए। अभी आंदोलन हुए जब इतने सारे मूवमेंट हुआ जब किसान का, तो कितना लगा कि आप इस्तीफा दो, आप इस्तीफा दो, योगी इस्तीफा दे। कई बार ऐसा हुआ अभी जब वो, लेकिन कोई नहीं देता। ये पता कहां से ये आया है? यही नाइनटीन सेवेंटीज से। 1974 में इतने आंदोलन हुए कि क्या बताएं, और उस समय लोग इस्तीफा दे देते थे। अब जैसे मोरारजी देसाई प्रोटेस्ट पे बैठ गए, गुजरात सरकार ने इस्तीफा दे दिया भाई, एक के बाद एमएलए ने इस्तीफा दे दिया, गुजरात सरकार गिर गई। पीएम गांधी को उस समय कैबिनेट को डिसमिस करना पड़ा। चिमन भाई पटेल ने रिजाइन कर दिया, जो उस समय गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे, और जनता मोर्चा जो है वो पावर में आ गई। ये बहुत बहुत बड़ा मूवमेंट था। अब इसी दौरान भाई देखो, जब वही है कि यहां पे आग लग गई और खरबूजे को देख के खरबूजा रंग बदलता है, यही हुआ। यहां पे इधर गुजरात में इतना बड़ा मूवमेंट, इधर बिहार में भी मूवमेंट शुरू हो गया। मार्च में इधर गुजरात में खत्म हुआ मूवमेंट, अब बिहार में शुरू हो गया। और बिहार में स्टूडेंट लीडर्स जो हैं वो सामने आ गए। मार्च से जून तक चला ये उन्नीस सौ मतलब एक साल चला ये पूरा का पूरा, मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर से लेकर जून उन्नीस सौ पचहत्तर तक। उस समय बिहार छात्र संघर्ष समिति बनाई गई, बीसीएसएस। लालू प्रसाद यादव, सुशील कुमार, रामविलास पासवान, नीतीश कुमार, बड़े बड़े नेता जो है ना, जो आप देख रहे हैं, वो इसी मूवमेंट, स्टूडेंट मूवमेंट से सामने आए। एजुकेशन, फूड को लेकर प्रोटेस्ट होने लगे। बिहार पुलिस ने जबरदस्त हिंसा की यहां पे, यस, बहुत मारा। अब इसी दौरान लीडर चाहिए, लीडर, लीडर चाहिए। लीडर कौन बनेगा? जयप्रकाश नारायण, लोकनायक, जननायक जयप्रकाश नारायण। भारत के गांधी के बाद आज तक जयप्रकाश नारायण जितना बड़ा लीडर भारत में नहीं आया है। जैसा महात्मा गांधी ने ब्रिटिशर की बैंड बजा दी थी, जयप्रकाश नारायण ने 1974 में कांग्रेस की बैंड बजा दी। आप ये समझिए कि अभी तक 1977 तक कांग्रेस ही जीत रही थी, लेकिन पहली बार जयप्रकाश नारायण ने पूरी सत्ता को उखाड़ फेंका। बहुत बड़े कद्दावर नेता, Gandhian, then communist, then revolutionary. भाई इनका, इनकी बायोग्राफी मैंने पूरी रिव्यू करे, आप जरिए जरूर देखिएगा। इतने ईमानदार नेता, इतने ईमानदार नेता, गांधी, गांधी के साथ इन्होंने कदम से कदम मिला के यहाँ पे मूवमेंट में पार्ट लिया, इंडिपेंडेंस जितने भी जो भी आंदोलन उसमें पार्ट लिया। ये चीज है। अब indira gandhi से ये मतलब वही था कि indira gandhi जो मन करता है वही करती है। भाई indira gandhi का थोड़ा डिक्टेटरशिप टाइप का तो रवैया था, उनका जो मन आता था वही करती थी वो। ऊपर से 1974 में रेलवे स्ट्राइक हुई थी, ये रेलवे स्ट्राइक भी बहुत बड़ी हुई थी। जयप्रकाश नारायण भाई बहुत बड़े सोशलिस्ट लीडर थे, और हालांकि नाइनटीन, लेट नाइनटीन सिक्सटीज में, मतलब 1960 आते आते पॉलिटिक्स से रिटायर हो गए थे, है ना। लेकिन उसके बाद जब ये सब हुआ, एक के बाद एक मूवमेंट हुए, और 1974 में रेलवे स्ट्राइक हुई थी। रेलवे अब 8 मई 27, आठ मतलब एक महीना चली थी, 8 मई से लेकर 27 मई 1974 तक। तो ये जो स्ट्राइक थी भाई, उस समय रेलवे की हालत बहुत ज्यादा खराब थी। उनको 16-16, 18-18 घंटे काम करना पड़ता था, पैसे थे नहीं, वर्किंग कंडीशन बहुत खराब थी। टोटल 17 लाख एम्प्लॉयज थे, जिसमें लगभग लगभग 80 से 90% लोगों ने पार्टिसिपेट किया था जो एम्प्लॉयज थे।
और अब दिक्कत इतनी ज्यादा हो गई थी कि रेलवे में कुछ नहीं, यहाँ पे गुजारी भत्ता नहीं, तो सब पूरा स्टेशन खाली रहते थे। भयानक एकदम लेवल पे स्ट्राइक हुई थी यहाँ पे रेलवे की। तो आप देख रहे हो पहले गुजरात का मूवमेंट शुरू हुआ, ये सब गुजरात नवनिर्माण आंदोलन से ही शुरू हुआ, इसमें नरेंद्र मोदी भी शामिल थे। इसी मूवमेंट के बाद ही नरेंद्र मोदी सामने आए। उसके बाद बिहार का मूवमेंट तो चल ही रहा है, और पैरेलली क्या चल रहा है, रेलवे स्ट्राइक। इतने सारे बड़े बड़े मूवमेंट एक साथ भारत में। indira gandhi के हाथ पांव फूल गए और ऊपर से लीडर कौन चुना गया। जब देखिए जयप्रकाश नारायण की बायोग्राफी आप जरूर देखिएगा, जब यहां पे लालू प्रसाद यादव और सबके सब गए जयप्रकाश नारायण के पास कि आप, हम चाहते हैं कि आप जो हैं हमारे लीडर बन जाए, तो जयप्रकाश नारायण ने एक ही शर्त रखी, मैं लीडर एक ही कंडीशन में बनूंगा, कोई हिंसा नहीं होगी, अगर हिंसा हुई तो मैं लीडरशिप से इस्तीफा दे दूंगा। हर कोई मान गया। तो जैसा गांधी जी का दबदबा था ना, वैसे ही जयप्रकाश नारायण की ख्याति फैलने लगी। टोटल रेवोल्यूशन राजीव मतलब गांधी मैदान पटना में 5 जून 1974 में बहुत भव्य रैली हुई और उसमें जयप्रकाश नारायण जेपी आए और उन्होंने बोला संपूर्ण क्रांति, टोटल रेवोल्यूशन ही, इससे नीचे तो हम मानेंगे ही नहीं। ऐसा हिसाब किताब था। इकोनॉमिक लेवल पे, पॉलिटिकल लेवल पे सो टोटल रेवोल्यूशन आना चाहिए, सोशल लेवल पे टोटल रेवोल्यूशन आना चाहिए, लेकिन रेवोल्यूशन तो चाहिए। 7 पैमाने तय किए गए। अब यहां पे दिमाग खराब। और उस समय जयप्रकाश नारायण ने बोला कि indira gandhi इस्तीफा दे, indira gandhi की सरकार को हटाना ही हमारा एकमात्र मकसद है, क्योंकि इन्होंने हालत खराब कर दी है। इसी दौरान दोस्तों राज नारायण केस होता है, Raj Narayan versus state of Uttar Pradesh. Raj Narayan indira gandhi के 1971 में indira gandhi के अगेंस्ट इलेक्शन लड़े थे ये, लेकिन हार गए थे। अब यहां पे क्या हुआ था कि indira gandhi के ऊपर बहुत जबरदस्त आरोप लगाई इन्होंने, केस कर दिया indira gandhi के ऊपर, इलेक्शन फ्रॉड, स्टेट मशीनरी का गलत इस्तेमाल। स्टेट मशीनरी का गलत इस्तेमाल मतलब जैसे मान लीजिए सरकार ने आपको जीप दी, आपने पर्सनल पर्सनल इस्तेमाल के लिए, इलेक्शन के लिए, कैंपेनिंग के लिए इस्तेमाल कर ली, जो भी सरकार ने आपको चीजें दी उसका गलत तरीके से इस्तेमाल करना। तो 12 जून 1975 को कोर्ट का वर्डिक्ट आया और प्रधानमंत्री indira gandhi को गिल्टी पाया गया। और अजीबो गरीब दोस्तों, बहुत ही अजीबो गरीब यहां पे इल्जाम लगाए गए थे indira gandhi के ऊपर कि वोटर्स को इन्होंने पैसा दिया, एक जगह तो मुर्गी चुराने का आरोप लगा दिया था, इलेक्शन मैल प्रैक्टिसेस, हालांकि इसको ड्रॉप कर दिया था। तो स्टेट पुलिस को यूज करना, उसके बाद सर्विसेज यूज करना, इलेक्ट्रिसिटी को यूज करना। यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने सीधा सीधा कोर्ट ने यह बोल दिया कि तुम्हारे इलेक्शन ये नल एंड वॉइड है, यानी कि इनको दोषी पाया गया और आप 6 साल तक इलेक्शन नहीं लड़ सकती, लेकिन आप प्रधानमंत्री बनी रह सकती हो। लेकिन दोस्तों वही चीज है ना कि अब indira gandhi के ऊपर प्रेशर बन रहा था, इतना सब कुछ हो रहा है, तो आप खुद सोचिए कि मतलब कौन ही, मतलब ये प्रेशर बन रहा था यहां पे indira gandhi के ऊपर, और मॉरली indira gandhi को करना ये चाहिए था ना कि उनको इस्तीफा दे देना चाहिए था। आप अभी तक प्रधानमंत्री बने हुए और यही आंदोलन भी तगड़े से चल रहा है।
24 जून 1975 तो लेकिन यहां पे इस्तीफा नहीं दिया और 24 जून 1975 को सुप्रीम कोर्ट ने, भाई ये हाई कोर्ट का जजमेंट था, याद रखिएगा इलाहाबाद हाई कोर्ट का जजमेंट था। चलिए मुझे बताइए उस समय जस्टिस गजब भाई कौन थे उस समय चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, अरे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कह रहा हूं, हाई कोर्ट के जज जो इन्होंने जिन्होंने ये फैसला दिया था, आप ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए भाई, इनका बहुत बड़ा नाम है। तो 24 जून 1975 में ये मामला सुप्रीम कोर्ट ने किया और सुप्रीम कोर्ट ने भी बोला हाई कोर्ट का जजमेंट। इससे पहले दोस्तों बहुत सारे अमेंडमेंट पास किए गए थे, ठीक है। अब ये देखिए, ये तो वैसे मैंने पॉलिटी में पूरा पढ़ाया ही है, लेकिन 37, 38, 39 एक के बाद एक अमेंडमेंट पास किए गए थे। इसमें ना प्रधानमंत्री जो है, प्राइम मिनिस्टर सर्वे सर्वा हो रहा था। indira gandhi एक के बाद एक अमेंडमेंट पास कर रही थी जो कि और उनके रूल को ना तगड़ा करता जा रहा था कि प्रधानमंत्री जो है उनके ऊपर पॉलिटिकल यहां पे कोई केस नहीं चलाया जाएगा, बहुत कुछ, बहुत सारी चीजें होती जा रही थी। यानी कि एक तरीके से और फंडामेंटल राइट्स को भी कर्व करने की कोशिश, फंडामेंटल राइट्स से ऊपर यहां पे directive principle of state policy को बताया जा रहा था। तो indira gandhi की मुश्किलें कम ही नहीं हो रही थी। और इधर 25 जून 1975 में, अभी तक तो पटना में रैली थी, अब जेपी आ गए दिल्ली, और दिल्ली में जेपी को देखने के लिए पूरा दिल्ली उमड़ पड़ा। और यहां पे जेपी ने यह बोला कि देखो, जयप्रकाश नारायण ने यह बोला कि जितने भी सरकारी नुमाइंदे हैं, आईएएस ऑफिसर, जो भी सरकार बोले उसको बंद कर दो, उसको मानना ही नहीं है, जो अनएथिकल है, जो मॉरली सही नहीं है। क्योंकि indira gandhi, यहां पे पता था कि indira gandhi क्या करेंगी, indira gandhi बिल्कुल इन सरकारी लोगों को बोलेंगे कि मारो। आपको बता दूं कि जो रेलवे स्ट्राइक हुई थी ना, उसको कैसे कब किया गया था, रेलवे स्ट्राइक मैं बताना भूल गया था, 1974 में जो रेलवे स्ट्राइक हुई थी, तो उसमें आप ये समझिए कि indira gandhi ने ब्रूटल तरीके से सप्रेस किया था, क्योंकि डर यह था ना कि इंडस्ट्रीज में भी फैल जाएगी, हर जगह हर कोई स्ट्राइक करने लगेगा, तो बुरी तरीके से क्रैकडाउन किया था। तो यहां पे पता था कि indira gandhi ऑर्डर देने वाली है, तो इसीलिए जेपी ने नारा दिया। वही नारा महात्मा गांधी ने दिया था जब non cooperation movement, quit India movement चला रहे थे। तो अब इस तरीके indira gandhi डर गई कि यार ये तो रिबेलियन होने वाला है। अब indira gandhi ने लगा दी emergency. 26 जून 1975 डेट याद रख लीजिएगा, मिडनाइट से emergency लगा दी गई। मोरारजी देसाई, जेपी आडवाणी, बड़े बड़े सारे के सारे जो भी ऑपोजिशन था उसको अरेस्ट कर लिया गया। कब तक लगी है? 26 जून 1975 से लेकर 21 मार्च 1977 तक। sanjay gandhi के बारे में आपने नाम सुना है। sanjay gandhi जो थे वो आ, indira gandhi के छोटे बेटे थे। indira gandhi के दो बच्चे थे, एक थे बड़े बेटे rajiv gandhi जो कि इंग्लैंड में पढ़ाई कर रहे थे, उनका पॉलिटिक्स से दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं, पायलट पायलट आयलट सोनिया गांधी से उन्होंने शादी कर ली। लेकिन Sanjay Gandhi was very much active in politics, very much active in politics. तो यहां पे sanjay gandhi के ऊपर बोला जाता है, इनकी भी बायोग्राफी मैंने रिव्यू किया, आप देखिएगा कि एक्चुअली फैसले यही लेते थे। emergency इन्होंने ही बोला कि emergency लगा दी जानी, लगा दी और लगा दी जानी चाहिए। और indira gandhi पुत्र मोह में इतनी अंधी हो गई कि उनको कुछ दिखाई नहीं। बहुत पॉलिटिकल ऑपोजिशन हुआ भाई। अब उस समय ना सब कुछ प्रेसिडेंट के हाथ था। प्रेसिडेंट उस समय फखरुद्दीन अली अहमद थे। फखरुद्दीन अली अहमद को बहुत ही एक वीक प्रेसिडेंट बोला जाता है, भारत के इतिहास के सबसे one of the weakest president. Fakhruddin Ali Ahmed ने indira gandhi थोड़ा बहुत अपोज किया, indira gandhi को emergency मत लगाई, लेकिन indira gandhi जबरदस्ती बोला अरे लगाओ emergency, तो इन्होंने साइन कर दिया और स्टेट ऑफ emergency यहां पे लगा दी गई। अब उसके बाद भाई यहां पे गजब तरीके से, गजब तरीके से यहां पे पावर जो है वो indira gandhi के पास आ गई। आपको पता ही ना, तीन तरीके की emergency होती है। आर्टिकल 352 में आपका national emergency, मतलब देश में emergency लगना आता है। 356 में स्टेट emergency लगभग हर स्टेट में अब तक ये लगाई गई है। पंजाब पहला स्टेट था जिसमें स्टेट emergency लगाई गई। 360 में फाइनेंशियल emergency जो कि अभी तक नहीं लगाई गई है। तो ये इस पे मैंने बहुत अच्छे से लेक्चर लिया है, हम हिस्ट्री देख रहे हैं तो हम उसी के हिसाब से ही बात करेंगे, ठीक है ना। तो 25 जून रात 12 बजे 1975 से emergency लग गई। अब उसके बाद फिर एक के बाद एक, सबसे पहले सिविल लिबर्टीज कुछ भी नहीं है, किसी को भी गिरफ्तार कर लेंगे। नेशनल स्टेट लेवल पे सारे के सारे इलेक्शंस को बंद कर दिया गया। जितनी भी नॉन कांग्रेस सरकारें हैं इंडियन स्टेट से डिसमिस कर दी गई। लगभग हजार ऑपोजिशन पॉलिटिकल लीडर्स को, कोई भी ऑपोजिशन बचा ही नहीं था, एक्टिविस्ट को जेल में डाल दिया गया। पब्लिक प्रोटेस्ट स्ट्राइक सब खत्म हुए। indira gandhi ने जैसे गायत्री देवी से तो पर्सनल बदला लिया है ना, तो उनकी भी दोनों की मैंने कहानी बताई है, ठीक है। तो ये हिसाब किताब था। उसके बाद स्लम, स्लम ड्वेलर जो थे ना दिल्ली में, जामा मस्जिद का वाला एरिया, वहां पे बहुत बड़ा स्लम था। तो अब उसको नवीनीकरण करने के लिए sanjay gandhi बहुत बड़ा प्लान लेके आए। तो भाई अब हुआ क्या कि वहां पे जब नवीनीकरण करने गए तो उन झुग्गी झोपड़ियों को हटाना था, लोगों ने प्रोटेस्ट किया, लेकिन पावर किसके पास थी? गांधी परिवार के पास, sanjay gandhi और indira gandhi के पास। तो हुआ क्या, क्रैकडाउन, बहुत लोग मारे गए उसमें। यहां पे लोगों का गुस्सा जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ता जा रहा था। फायरिंग करवा दी गई, पॉलिटिकल डिटेनीज को जबरदस्त तरीके से टॉर्चर किया गया। फंडामेंटल राइट्स आर्टिकल 2021 सस्पेंड कर दिया। indira gandhi हमेशा से ही लगभग लगता था कि फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ है। फोर्स्ड स्टेरिलाइजेशन कैंपेन चलाया गया, आपको पता है फोर्स्ड स्टेरिलाइजेशन, जन्म नसबंदी कैंपेन जबरदस्ती तुमको नहीं करवानी है, हमको कोई लेना देना नहीं, हम तो करवा के रहेंगे। 20 पॉइंट प्रोग्राम जो है उस समय निकाला, जिसमें agriculture, industrial production, national growth, productivity, job growth, ये सब थी। और उसके बाद बहुत सारे सरकारी और बहुत सारे Congress politicians they were accused of corruption, authoritarian conduct जो है ये चला रहे थे। Police they were accused of arresting and torturing innocent people, जानबूझ के लोगों को यहां पे टॉर्चर किया जा रहा था। तो बुरी हालत हो गई थी। sanjay gandhi को के ऊपर ये अक्यूज, ये आरोप लग रहे थे कि भाई ये तो मतलब गजब ही कर रहे हैं, हर सारा का सारा डिसीजन यहां पे sanjay gandhi ले रहे हैं।
तो ये हिसाब किताब हुआ था। तो बहुत बुरी हालत हो गई थी उस समय indira gandhi। ये तो चलिए ठीक है, ये तो राइज ऑफ indira gandhi का हम लोग को नहीं देखना है, ये तो हम ऑलरेडी बता ही चुके हैं, ठीक है। तो पॉलिटिकल अनरेस्ट जो है ये ये भी मैं आपको बता ही चुका हूं। राजनारायण वर्डिक्ट, प्रिवेंटिव डिटे, ये आप देख सकते हैं आप प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉज जो है, indira gandhi ने बहुत सारे ऐसे लॉज पास किए थे, जैसे MISA, maintenance of internal securities में किसी को भी अरेस्ट किया जा सकता था, है ना। तो अब बहुत सारे ऐसे एक्ट पास किए थे यहाँ पे indira gandhi ने जो कि सही नहीं था। तो emergency जो है वो लगाई गई थी और ऑयल क्राइसिस भी उस समय था, ऑयल वॉर और एडिशनल ऑयल क्राइसिस की वजह से ना इकोनॉमी बहुत ही ज्यादा पुअर कंडीशन थी, ठीक है। तो ये हिसाब किताब था। अब दोस्तों फिर ये दो साल तक emergency चली और अल्टीमेटली हम ये देखते हैं कि 25 मार्च 1977 को emergency को विड्रॉ किया गया, क्योंकि अब बहुत ज्यादा प्रेशर बढ़ता जा रहा था ना, तो अब इलेक्शंस होंगे, तो बिल्कुल इलेक्शंस हुए। जनता पार्टी बनाई गई, जयप्रकाश नारायणन और मोरारजी देसाई ने मिलकर जनता पार्टी बनाई और जनता पार्टी जो है जब इलेक्शन हुए मजा ही आ गई। 23 जनवरी 1977 में जनता पार्टी बनाई गई। अब इसमें जितने भी ऑपोजिशन लीडर थे वो सब indira gandhi के खिलाफ। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट इसी दौरान पास किया गया नाइनटीन emergency के दौरान। अब फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट में बहुत सारी चीजें थी जो कि indira gandhi और प्रधानमंत्री के रूल को स्ट्रेंथन कर रही थी, और बाद में यही जनता पार्टी ने फिर फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट पास किया। सबसे पहले तो इसमें emergency के जो प्रावधान था उसको बदला गया, ठीक है। और उसके बाद भाई अब अगर अब आपको emergency लगानी है तो आपको कैबिनेट की परमिशन लेनी पड़ेगी, लोकसभा स्पेशल मेजोरिटी के साथ परमिशन लेनी पड़ेगी। ऐसे अब emergency लगाना बहुत बहुत ज्यादा मुश्किल था। और जितने भी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के खतरनाक जो भी प्रस्ताव थे उनको खारिज कर दिया गया। तो ये चीज थी। इसमें चौधरी चरण सिंह की भारतीय लोक दल, स्वतंत्र party, socialist party, Congress for democracy, Babu Jagjivan Ram की पार्टी, ये सब पार्टी, मतलब एक पूरा कोalition था। जितनी भी ऑपोजिशन पार्टी जो थी वो यहां पे साथ में आ गई थी, ठीक है ना। तो ये चीज था। अब हम ये देखते हैं कि जब 1977 में इलेक्शंस हुए तो यहां पे जनता पार्टी ने जीती 345 सीटें और इंडियन नेशनल कांग्रेस की अब तक की सबसे करारी हार, खारी 189 सीटें यहां पे इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो जीत पाई। तो करारी हार हुई यहां पे, ठीक है। और जनता पार्टी, अब देखिए यही था ना कि बहुत सारे ऐसे लोग थे जैसे मोरारजी देसाई बहुत समय से प्रधानमंत्री बनना चाहते थे, चौधरी चरण सिंह, जगजीवन राम ये भी प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते थे। तो यहां पे जब जयप्रकाश नारायण ने तो बोल दिया कि भाई देखो मुझे तो प्राइम मिनिस्टर बनना नहीं है, चंद्रशेखर भी बन सकते थे, बहुत ही शानदार प्राइम मिनिस्टर थे, आज तक कभी मंत्री नहीं बने, लेकिन जब बने तो सीधा प्रधानमंत्री बने। बहुत ही कमाल की स्टोरी है उनकी। वो भी, उन्होंने भी बोला कि भाई मैं भी नहीं बनूंगा प्रधानमंत्री, तो बनेगा कौन? मोरारजी देसाई को बनना था, मोरारजी देसाई को बना दिया। तो अब यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने जैसे चौधरी चरण सिंह, जगजीवन राम ने प्रोटेस्ट कर दिया कि अरे ये इलेक्शन का हुआ, आपको डिसाइड करना चाहिए ना कि कौन बनेगा प्रधानमंत्री, आपने तो सीधा चुन के भेज दिया, मतलब इलेक्ट नहीं किया आपने, आपने डिसीजन थोप दिया हमारे ऊपर कि मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री होंगे।
तो यहां पे जगजीवन राम और चरण सिंह को भी मिनिस्ट्री दी गई। भाई डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर इनको बनाया गया। चरण सिंह जो है वो मिनिस्टर ऑफ होम अफेयर्स और जगजीवन राम को मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, ये दोनों इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियो जो है इन दोनों को दिए गए। फिर उसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी, लाल कृष्ण आडवाणी को, अटल बिहारी वाजपेयी को फॉरेन मिनिस्टर बनाया गया, minister of information and broadcasting Lal Krishna Advani को बनाया गया। राज नारायण जिन्होंने indira gandhi के खिलाफ केस किया था और नाको चने चबवा दिए थे, मिनिस्टर ऑफ हेल्थ बनाया गया। तो ऐसे बहुत सारे, जॉर्ज फर्नांडिस जो कि बहुत जबरदस्त नेता थे, जॉर्ज फर्नांडिस की बायोग्राफी मैंने रिव्यू किया भाई, क्या कमाल के नेता, 18 साल की उम्र में घर छोड़ दिया, खाने पीने को नहीं था, सड़कों पे रहे, लेकिन उसके बाद क्या पॉलिटिक्स में उदय हुआ है उनका। रेलवे स्ट्राइक इन्होंने ही की थी और ये ट्रेड यूनियनिस्ट के लीडर थे, तो जॉर्ज फर्नांडिस को मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन बनाया गया। और उस समय जस्टिस शांति भूषण जो कि indira gandhi के खिलाफ लगातार खड़े थे, तो उनको लॉ एंड जस्टिस मिनिस्टर बनाया गया। नई जनता सरकार बनती है, नई जनता पार्टी बनती है और उसने बहुत सारे भाई फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट जो है वो पास किया। अब जनता सरकार ने सबसे पहले पता क्या किया कि उस समय जो कांग्रेस आर, कांग्रेस आर याद है ना, कांग्रेस इंदिरा, कांग्रेस रिक्विजनिस्ट, जहां जहां पे पार्टी इनकी सरकार थी, 10 राज्यों में उस समय सरकार थी। अब जैसे जब indira gandhi ने emergency लगवाई थी तो नॉन गैर कांग्रेसी सरकारों को 9 राज्यों से बर्खास्त कर दिया। सेम टू सेम यहां पे indira gandhi ने किया, अ, जनता पार्टी ने किया, मोरारजी देसाई ने किया। 10 राज्यों से यहां पे कांग्रेस आर की सरकार को हटा दिया। शाह कमीशन बनाई गई, बहुत ही इंपॉर्टेंट शाह कमीशन बनाई गई। शाह कमीशन जो है वो सरकार ने बनाई। जो भी emergency के दौरान indira gandhi ने पावर का मिसयूज किया, जितनी भी एट्रोसिटीज कंडक्ट की गई, उस पर एक जबरदस्त इंक्वायरी बैठाई जाएगी, ये चीज है। तो अब शाह कमीशन, भाई indira gandhi ने जवाब ही नहीं दिया। भाई यहां पे जस्टिस शाह जो थे वो indira gandhi से लगातार सवाल जवाब कर रहे थे, लेकिन indira gandhi जवाब ही नहीं दे रही थी। अब इससे पता है क्या हुआ, इससे indira gandhi जो हैं, indira gandhi को विक्टिम की तरह पूरी दुनिया में पेश किया जा रहा था। मतलब ऐसा लग रहा था कि indira gandhi को जेल भेज दिया जाएगा, लेकिन दोस्तों हुआ उल्टा। indira gandhi एक हीरो की तरह सामने आई। emergency के बावजूद लोगों ने indira gandhi को बहुत पसंद किया। पता है क्यों? क्योंकि एक तो सारे के सारे लोग indira gandhi के पीछे पड़ गए, ऊल जलूल आरोप लगाए जा रहे हैं, बहुत सारी चीजें। फिर उस समय बहुत कुछ, जैसे बिहार के कुछ गांव में बहुत बड़ी बुरी कंडीशन थी, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बहुत खराब हो गई थी दोस्तों। दिल्ली में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बहुत खराब हो गई थी, बिहार में बहुत ज्यादा खराब हो गई थी। तो indira gandhi जैसे बेलची गांव में हाथी के ऊपर गई थी, है ना, उन बहुत ही जो, जो कमजोर तबका था उनसे मिलने। तो ये सारी चीजें ना indira gandhi को एक हीरो बना रहा था और ऊपर से लोगों का लग रहा था कि सरकार indira gandhi के पीछे पड़ गई है। यहाँ पे जो जस, जो शाह है, जो शाह कमीशन है, वो बहुत सारे सवाल जवाब पूछ रहा है indira gandhi से। तो indira gandhi को एक विक्टिम की तरह पेश किया गया और indira gandhi ने इसका भरपूर फायदा उठाया कि हाँ देखो मैं विक्टिम हूं। तो अब इसका जो, अम, क्या कहते हैं कि फायदा है वो अभी indira gandhi को मिलने वाला है। तो जनता पार्टी भाई बहुत बढ़िया रही 1975 से लेकर 1977, 1979 तक तो। लेकिन दोस्तों ये होना नहीं था, ये सब, ये देखिए जितनी भी चीजें लिखी हुई ना सब मैं आपको बता चुका हूं, ठीक है। अब 1977 में इलेक्शन हुए, अच्छा ये तो चलिए ठीक है मैं आपको बता ही चुका हूं, है ना। तो अब हम ये देखते हैं कि दोस्तों कि जब जनता पार्टी आई, ठीक है, जनता पार्टी ने जब सरकार बनाई तो जनता पार्टी के इतने सारे पार्टीज थी, इतनी सारी पार्टीज थी कि भाई ये चलेगी कैसे। सबसे बड़ी तो प्रॉब्लम यही है ना। अब मोरारजी देसाई, चौधरी चरण सिंह और जगजीवन राम में ऑलरेडी डिस्प्यूट है, और हुआ क्या, उस समय चौधरी चरण सिंह ने अपना हाथ खींच लिया। जनता पार्टी ने बढ़िया स्टार्ट किया, लेकिन 1977 से लेकर 1979 तक ही मोरारजी देसाई प्रधानमंत्री रहे। पॉलिटिकल डिवीजन बहुत ज्यादा होने लगे, socialist, trade unionist, pro business leader, क्योंकि यहां पे आपने सबको मिला के एक सरकार बनाई है। अब जैसे जगजीवन राम भाई वो पूरे एग्रीकल्चरल माइंडसेट से आते हैं, चौधरी चरण सिंह का भी से मोरारजी देसाई काफी ज्यादा इंडस्ट्रीज को प्रो बिजनेसमैन थे वो, तो आइडियोलॉजिकल और पॉलिटिकल डिवीजन बहुत ज्यादा थे, समझ रहे हो। तो इसीलिए यहां पे चौधरी चरण सिंह ने सपोर्ट खींच लिया, इनकी पार्टी ने सपोर्ट खींच लिया। चौसठ इनके पास बहुत शायद I guess चौसठ एमएलए थे, एमपीज थे, और इन्होंने सपोर्ट खींच के यहां पे सरकार को गिरा दिया। सोशलिस्ट और सेक्युलर जनता पॉलिटिशियंस ने बोला कि भाई ये तो नहीं होगा। फिर इसी दौरान देश में भी थोड़े दंगे हो रहे थे, हिंदू मुस्लिम काफी कॉन्फ्रंटेशन जो है वो देखने को मिल रहे थे, तो दिक्कतें बहुत ज्यादा थी। तो जनता पार्टी अब गिर गई। चरण सिंह ने, चौधरी चरण सिंह ने चैलेंज किया, इनकी जो बीएलडी थी इन्होंने सपोर्ट खींच लिया और जनता पार्टी गिर गई। 19 जुलाई 1979 को मोरारजी देसाई ने रेजिग्नेशन दे दिया, तो प्रधानमंत्री तो बने लेकिन बहुत ही कम समय तक बने प्रधानमंत्री। तो अब हम ये देखते हैं कि फिर चौधरी चरण सिंह जो है वो प्राइम मिनिस्टर बनाए गए, लेकिन प्रधानमंत्री के लिए आपको भी मेजोरिटी प्रूफ करनी है, तो इन्होंने तो कांग्रेस से सपोर्ट मांग लिया था, indira gandhi के पास चले गए थे। indira gandhi के बाद चौधरी चरण सिंह ने बोला कि आप हमको सपोर्ट दे दो, हमको सरकार बनानी है, हमको प्रधानमंत्री बने रहने दो। तो समझिए उस समय खाली चौसठ एमपीज के साथ इन्होंने सरकार बनाई, लेकिन ये भी खाली इक्कीस दिन, एक महीने तक चली, क्योंकि कांग्रेस क्या करती थी ना, कांग्रेस बोलती थी हाँ हम तुमको बिल्कुल सपोर्ट देंगे, सपोर्ट भी देती थी, लेकिन बीच से ही वो सपोर्ट खींच लेती थी और सरकार गिर जाती थी। कांग्रेस अभी आने वाले समय में ये बहुत करेगी, ठीक है। तो ये हिसाब किताब था। तो अल्टीमेटली 1979 को मोरारजी देसाई ने रिजाइन किया, चौधरी चरण सिंह ने माइनॉरिटी सरकार बनाई, प्राइम मिनिस्टर हुए, लेकिन वही चीज है कि उसके बाद कांग्रेस ने सपोर्ट खींच लिया और चौधरी चरण सिंह को भी फिर इस्तीफा देना पड़ा। फिर 1980 में होते हैं इलेक्शंस, फिर इलेक्शंस होते हैं। अब देखिए इलेक्शंस हुए भाई, इलेक्शंस तो हुए, लेकिन आप ये समझिए कि जनता, ये ये आप देख सकते हैं, ठीक है, ये सब मैं आपको बता ही चुका हूं। ये तो अब ऑपरेशन ब्लू स्टार पे आएंगे। तो जनता सरकार भाई, जनता गवर्नमेंट, समझिए 542 सीटों पे लोकसभा की कंस्टिट्यूएंसीज पे इलेक्शंस हुए, आज तक का सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस किया था। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने तीन सौ तिरपन सीटें जीती, तीन सौ थ्री फिफ्टी थ्री सीटें जीती, और जनता पार्टी ने खाली इकतीस सीटें जीती। तो बुरी हालत, बयालीस परसेंट वोट शेयर जो है वो यहां पे हम ये देखते हैं कि इंडियन नेशनल कांग्रेस को मिला। ये चीज है, मिला दो तो तीन सौ चौहत्तर सीटें हो जाएगा, कोलिशन भी मिला दो। अब इसी दौरान sanjay gandhi, तेईस जून sanjay gandhi का देहांत हो गया। प्लेन क्रैश में sanjay gandhi जो है वो उनका देहांत हुआ। तो अब indira gandhi अब तक किसी पे भरोसा नहीं करती थी, तो indira gandhi ने फिर अपने बेटे को ये लेके आई, है ना, अपने बच्चे को लेके आई, दूसरे बच्चे को, rajiv gandhi. rajiv gandhi को फिर पॉलिटिक्स में लाया गया, क्योंकि rajiv gandhi भाई छोटे बेटे थे, तो राजीव बड़े बेटे थे, तो rajiv gandhi पॉलिटिक्स में आए और rajiv gandhi ने भी काफी कुछ किया। अब इसी दौरान दोस्तों हम ये देखते हैं कि पंजाब में प्रॉब्लम शुरू हो गई। जरनैल सिंह भिंडरवाले, जो कि एक बहुत ही बड़ा रिलीजियस स्कॉलर था, दमदमी टकसाल का हेड रहा 1977, तो यहां पे फिर अब अलग खालिस्तान बनाना है हमको। देखिए, हालांकि पंजाब को अकाली दल बहुत टाइम से ये बोल रहा था, लेकिन ये नहीं बोल रहा था कि अलग राज्य चाहिए, देश से अलग होना नहीं, हमको ऑटोनॉमी ज्यादा चाहिए। तो 1966 में आपको पता ही कि पंजाब, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश पहले तीनों एक में ही आते थे, लेकिन उन्नीस सौ छियासठ में तीनों को अलग किया गया और पंजाब को एक अलग स्टेटहुड दिया गया। 1973 में फिर आनंदपुर रेजोल्यूशन यहाँ पे अनाउंस होता है, जिसमें हमको ऑटोनॉमी चाहिए, लैंड रेवेन्यू, एग्रीकल्चर, सब कुछ इसमें था, है ना। अब धीमे धीमे जो है खालिस्तानी मूवमेंट जो है वो आगे बढ़ने लगा, ठीक है। निरंकारी सिख को ये अपोज करते थे। निरंकारी सिख आपको पता ही ना कि निरंकारी जो है वो कहते हैं कि भाई देखो, जैसे जो सिख हैं उसके बाद दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह जी ने ये बोला था कि अब आ, गुरु ग्रंथ साहिब जो कि होली बुक है सिख की, वही अब अगली गुरु होगी। अब कोई आदमी गुरु नहीं बनेगा, कोई इंसान गुरु नहीं बनेगा, वही सही रास्ता दिखाएगी। तो भिंडर वाले इसको बहुत अपोज करते थे कि नहीं ऐसा नहीं होने का, ठीक है। 1977 में अकाली दल की सरकार आ जाती है पंजाब में emergency के बाद। ज्ञानी जेल सिंह जो हैं वो बाद में राष्ट्रपति भी बने, और ज्ञानी जेल सिंह बड़े तगड़े राष्ट्रपति थे, मतलब जबरदस्त। तो शुरुआत में तो कांग्रेस ने जरनैल सिंह भिंडरवाले को काफी ज्यादा सपोर्ट किया, है ना, अकाली दल को काउंटर करने के लिए कि भाई चलो, और जरनैल सिंह भिंडरवाले को खड़ा करने वाले ही कांग्रेस थी, आपको बता दूं। तो ये सब कुछ हुआ, लेकिन खालिस्तानी की मांग जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ने लगी और मिलिटेंसी शुरू हो गई, बहुत ज्यादा मिलिटेंसी जो है पूरे पंजाब रीजन में शुरू हो गई। एएस अटवाल, जब डीआईजी रैंक के ऑफिसर एएस अटवाल को मारा गया था दोस्तों, वो, वो गोल्डन टेम्पल से हरमंदिर साहिब की सीढ़ियों से उतर रहे थे और वहां पे उनकी हत्या की गई थी। इतना डर था उस समय, इतना डर था कि दो घंटे तक उनकी लाश को कोई उठाने नहीं आया था। हिंदुओं को बस से निकाल के मारा जाता था, तो बहुत ज्यादा वॉयलेंस जो है वो बढ़ता जा रहा था। और हर मंदिर साहिब के अंदर, गोल्डन टेम्पल के अंदर यहां पे मिलिटेंट्स ने शरण ले ली थी, तो बहुत ज्यादा दिक्कत थी। तो ऑपरेशन ब्लू स्टार जो है वो चलाया गया एक से दस जून के बीच में ये चला 1984 कि जरनैल सिंह भिंडरवाले को रिमूव करना है चाहे जो हो जाए। सीआरपीएफ, बीएसएफ, सारे के सारे हजार जवान जो है यहां पे आए और हर हजार जवानों ने फिर यहां पे हमला किया। अब इस हमले में क्या हुआ ना कि गोल्डन टेम्पल हर मंदिर साहिब को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा, बहुत ज्यादा, जो कि होली साइट थी ना। अब जब ये पूरी दुनिया में सिखों ने देखा, भारत में सिखों ने देखा, तो उनकी आस्था एकदम आहत हो गई कि ऐसे कैसे हो सकता है। तो बड़ा दिक्कत था यहां पे, बहुत ही ज्यादा दिक्कत था, ठीक है। तो ऑपरेशन ब्लू स्टार जब हुआ तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हुई यहां पे, ठीक है। दरबार साहिब को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा और इसमें जरनैल सिंह भिंडरवाले की मौत हुई। अब इसी के बाद ऑपरेशन ब्लैक थंडर भी होता है, ठीक है। अब ये साल बाद 1987, अब 1987 को जब ऑपरेशन ब्लैक थंडर हुआ वो बहुत बढ़िया से हुआ, वहां पे किसी की भी जान नहीं गई, बातचीत से ही मिलिटेंट्स को निकाल लिया गया। तो हरमंदिर साहिब मिलिटेंट का अड्डा बन गया और यहां पे जब आर्मी ने क्रैकडाउन किया तो बहुत ज्यादा दिक्कत हुई। तो यहां पे सिखों का गुस्सा जो है वो चरम पे था। indira gandhi को मतलब अब कुछ भी करके indira gandhi की बैंड बजानी है, तो ये हिसाब किताब रहा। अब हम ये देखते हैं, तो ये तो आप देख ही सकते हैं कि अब यहां पे क्या हुआ कि indira gandhi जो थी 31 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को indira gandhi को मार दिया गया। इनके दो बॉडीगार्ड सतवंत सिंह और बेअंत सिंह ने indira gandhi को खत्म कर दिया। अब उसके बाद जब ऐसा हुआ दोस्तों, फिर बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई। प्रॉब्लम क्या हुई, यहां पे indira gandhi को जो मारा गया, ये देखिए ये सब सारी चीजें हैं, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है जो मैं आपको बता रहा हूं। तो जब यहां पे indira gandhi को असैसिनेट किया गया तो सिख, एंटी सिख रायट, दंगे शुरू हो गए सिखों को मारने के लिए, जो काला धप्पा है। लगभग 3000 के करीब सिख मारे गए। दिल्ली में तो मतलब निकाल निकाल के सिखों को मारा जा रहा था। और उस समय rajiv gandhi का ये स्टेटमेंट आया था कि जब बहुत बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती हिलती है। बोला जाता कि सरकार ने कुछ भी नहीं किया उस समय और सरकार पूरी तरीके से फेल हो गई। तो ये जो एसासिनेशन था indira gandhi के पास और उसके बाद जो आफ्टरमैथ हुआ, it was very very disastrous, ये चीज थी। उसके बाद दोस्तों एसासिनेशन हुआ यहां पे, और एसासिनेशन के बाद तुरंत rajiv gandhi को प्रधानमंत्री बनाया गया। rajiv gandhi पायलट थे भाई, 1970 से 81 तक एयर इंडिया के लिए काम किए, पॉलिटिक्स में आई है। और फिर उसके बाद लोकसभा एमपी अमेठी की जो ये sanjay gandhi अमेठी से चुनाव लड़ते थे, तो बाईपास इलेक्शन हुआ था 1981 में, क्योंकि sanjay gandhi की मौत हो गई थी। तो उसके बाद rajiv gandhi को फिर यहां से चुन के भेजा गया था और प्रधानमंत्री चुन के आए थे indira gandhi की मौत के बाद।
Young dynamic non corrupt apolitical leader थे। अब इलेक्शन होता है 1984 में। 1984 में दोस्तों जब इलेक्शन हुआ, कांग्रेस ने अभी तक, कांग्रेस नहीं, ये रिकॉर्ड है, किसी भी पार्टी ने इतनी सीट नहीं जीती, क्योंकि एक तो indira gandhi को मार दिया गया तो उसकी सिंपैथी। 404 सीटें यहां पे इंडियन नेशनल कांग्रेस जीत के आया, आज तक ये रिकॉर्ड है। भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ दो सीटें मिली थी, दो सीटें। अब देखिए राम मुद्दा जब आएगा, जो कि हम अगले लेक्चर में बात करेंगे, राम मुद्दा जब आएगा ना तो यही सीटें बढ़ के छियासी हो जाएंगी। भारतीय जनता पार्टी का उदय बहुत ही शानदार रहेगा, आप समझ रहे हो। तो ये हिसाब किताब रहा था। अब rajiv gandhi ने उस समय बहुत सारे रिफॉर्म्स किए थे, बहुत सारे, कि सब्सिडीज हम प्राइवेट इंडस्ट्रीज को देंगे, एंटी डिफेक्शन बिल लेके आए थे, फिर न्यू एजुकेशन पॉलिसी, देन उसके बाद कंप्यूटर्स लेके आए थे, मोबाइल rajiv gandhi लाने वाले थे। लेकिन बहुत ज़्यादा दिक्कतें भी हुई rajiv gandhi के समय। ये तो rajiv gandhi के समय जो है ये दिक्कतें ये हुई, ये ये जब इलेक्शंस हुए थे आप देख सकते हो कि पूरा एकदम हालत खराब कर दी थी, मतलब पूरे देश पे यहाँ पे मैक्सिमम सीट जो है वो rajiv gandhi लेके आए थे। तो अब ये देखिए आप इंडियन नेशनल कांग्रेस की कितनी सारी सीटें, ठीक है, 404 सीटें मिली थी, वोटिंग परसेंटेज 50%, यानी कि अब तक आधे से ज्यादा लोगों ने इतनी सीटें, मतलब इतना कांग्रेस को प्यार दिया देश के आधे से ज्यादा लोगों ने। तो rajiv gandhi फिर लाइसेंस राज को भी थोड़ा सा लूज किया, लाइसेंस राज के बारे में मैंने आपको बताया था। लेकिन कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स थी rajiv gandhi जिससे बहुत दिक्कत हुई। एक तो शाह बानो केस और अयोध्या डिस्प्यूट। अब शाह बानो केस की अगर बात करें तो आपको पता ही है कि शाह बानो केस यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने, भाई देखिए उस समय शाह बानो के जो पति थे, सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला लिया कि गुजारा भत्ता देना पड़ेगा। ट्रिपल तलाक का केस था दोस्तों, इनके हस्बैंड ने, शाह बानो ने, शाह बानो को इनके हस्बैंड ने छोड़ दिया था। तो सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला आया कि भाई, क्योंकि शाह बानो कोर्ट चली गई, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई गुजारा भत्ता तो देना पड़ेगा। अब मुस्लिम पर्सनल लॉ आपको पता ही उनका अलग कानून चलता है, उन्होंने प्रोटेस्ट किया कि ये तो इंसान का राइट है भाई, हस्बैंड का राइट है, छोड़ दें, तो हमारे लॉ में लिखा हुआ है। तो यहां पे इसको बदल दिया गया। देखिए आप कोर्ट का फैसला बदल नहीं सकते, लेकिन rajiv gandhi एक एक्ट लेके आते हैं, Muslim women's protection of rights and divorce act 1986, जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन को ही नलीफाई कर दिया। तो अब यहां पे लोगों में बहुत ज्यादा गुस्सा। अब इधर क्या हुआ, राम जन्मभूमि विवाद जो है वो बढ़ता जा रहा था, अयोध्या मूवमेंट जो है वो बढ़ता जा रहा था। राम जन्मभूमि की बाबरी मस्जिद के नीचे जहां पे मस्जिद बना वहां पे भगवान राम लला जो है वो विराजे हैं। तो अब वो विवाद बहुत ज्यादा बढ़ता गया। तो अब ये देखिए कोर्ट में मामला था, ये आजादी से पहले कोर्ट में मामला था और यहां पे ये बंद था, ये जो प्रेमाइसेस था। rajiv gandhi ने क्या किया, वो तुष्टीकरण के पेंडुलम पे सवार हो गए थे। ये वो पेंडुलम कभी मुस्लिमों की तरफ जाता और अब यहां पे मुस्लिमों की तरफ जब वो पेंडुलम गया तो यहां पे हिंदुओं ने बोला कि भाई क्या कर रहे हो, तो फिर वो एक बार हिंदुओं की तरफ आया। तो इधर शाह बानो केस और उसके बाद फिर राम जन्मभूमि का यहां पे ताला खुलवा दिया इन्होंने, दूरदर्शन पे इसको, इसकी ब्रॉडकास्टिंग हुई, तो हिंदुत्व पॉलिटिक्स यहां पे हुई। तो अब उसके बाद राम जन्मभूमि मूवमेंट जो है वो शुरू होता है। ये दो बहुत बड़ी गलतियां थी rajiv gandhi की। इसी दौरान भोपाल गैस ट्रेजेडी होती है, यूनियन कार्बाइड गैस जो है वो लीक हो गई, 8000 से ज्यादा लोग मारे गए। फिर उसके बाद श्रीलंका, श्रीलंका में सिविल वॉर, श्रीलंका में सिविल वॉर rajiv gandhi को मार दिया गया था इसी दौरान। श्रीलंका में सिविल वॉर आपको पता ही है कि भाई लिट्टे L T T liberation tigers of Tamil Eelam, L T T E Velupillai Prabhakaran, जिसपे मैंने बहुत ही शानदार लेक्चर्स लिए हैं, टोटल 10 लेक्चर्स हैं श्रीलंकन सिविल वॉर पे, आप जरूर देखिएगा। तो श्रीलंकन सिविल वॉर भी शुरू हो जाता है। तो जब श्रीलंकन सिविल वॉर हुआ तो rajiv gandhi से मदद मांगी गई। 1987 में भारत और श्रीलंका ने पीस अकॉर्ड साइन किए और उसके बाद ये पीस अकॉर्ड में क्या था ना, Indian peace keeping force IPKF को श्रीलंका भेजा गया और वहां पे जितने भी रिबेल्स थे, देखिए श्रीलंका में जो नॉर्थ वाला एरिया है वो तमिल ईलम्स का है, तमिलियंस जो हैं वो श्रीलंका में काफी ज्यादा है। जब आजाद हुआ, जब ब्रिटिश श्रीलंका को छोड़ के गए 1948 के बाद, उससे पहले ये माइनॉरिटीज में थे तमिलियन जो है, लेकिन इनके पास सारी सरकारी पोस्ट थी, ठीक है। लेकिन जब ब्रिटिश छोड़ के गए तो भाई पूरी जो ताकत है वो श्रीलंकन सरकार के पास। अब श्रीलंकन सरकार ने एक के बाद एक ऐसे रिफॉर्म्स, चाहे वो कॉलेज रिफॉर्म्स हो चाहे जो भी हो, वो पास किए जिससे तमिलियंस के राइट्स छीन लिए, है ना। क्योंकि यहां पे सिन्हालीज जो है वो मेजोरिटी में थे और सिन्हालीज के पास ज्यादा कुछ था नहीं। तो 1970 में जैसे कॉलेज रिजर्वेशन आया कि सिन्हालीज को रिजर्व, उनकी सीटों को रिजर्व किया जाएगा, तो यहां पे लिट्टे का जन्म होता है कि हमको अपने राइट्स चाहिए और ये जो तमिल वाला एरिया है नॉर्थ वाला, जिसकी कैपिटल जाफना बनाई, इसको हमको उखाड़ फेंकना है। तो यहां पे सरकारों के बीच में प्रॉब्लम शुरू होती है। शुरुआत में तो rajiv gandhi ने वेलुपिल्लई प्रभाकरन और LTTE को सपोर्ट किया कि तुम भाई तमिल भाई हो और तमिल ईलम की तुम डिमांड करो, तुम्हारी डिमांड बिल्कुल सही है। लेकिन बाद में वो श्रीलंकन सरकार के साथ हो गए और 1987 में हम ये देखते हैं कि श्रीलंकन पीस अकॉर्ड जो है उसको साइन किया जाता है, इंडियन पीस कीपिंग फोर्स जो है वो भेजी जाती है, ऑपरेशन पवन जो है जिस पर मैंने सेपरेट लेक्चर लिया है उसको भेजा जाता है, ठीक है। तो शुरुआत में तो काफी विक्ट्री हुई, 4 साल तक 1991 तक श्रीलंकन मतलब जो भारत की IPKF है वो आ, हम ये देखते हैं कि श्रीलंका में रही। लेकिन दोस्तों इसका कोई फायदा नहीं हुआ क्योंकि श्रीलंका के अंदर अब बहुत ज्यादा प्रोटेस्ट होने लगी कि बाहर की फौजें हमारे अंदर अंदरूनी मसलों में क्यों हस्तक्षेप कर रही हैं, तो दिक्कतें बहुत ज्यादा हो गई, आप समझ रहे हो। तो ये चीज है। उसके बाद चौथी गलती यहां पे बोफोर्स, बोफोर्स घोटाला आपको पता ही है। बोफोर्स भाई हमारी जो तोप है जिन्होंने काफी जंग जिताई है। स्वीडन में एक खबर छपती है और यहां पे बोफोर्स ये बोला गया कि भारत ने जो बोफोर्स डील है वो बहुत ही कम में की है, यानी कि सरकार ने अच्छे खासे रिश्वत खाए हैं। क्योंकि देखिए बोफोर्स डील में 60 करोड़ की रिश्वत का मामला आया था। इंडियन पॉलिटिशियंस को 60 करोड़ रुपए दिए गए हैं, कांग्रेस पार्टी ब्यूरोक्रेट्स को इतने पैसे दिए गए हैं और इसीलिए ये डील जो है वो फाइनलाइज की गई। ठीक है, इसमें defence ministry VP Singh defence minister थे 1989 में, वीपी सिंह ने रिजाइन कर दिया था, रिजाइन कर दिया था वीपी सिंह ने। और जब वीपी सिंह ने रिजाइन किया तब यहां पे दिक्कतें शुरू हो गई। तब लगने लगा लोगों को कि भाई कुछ तो गड़बड़ है दया, क्योंकि अगर गड़बड़ नहीं होती तो वीपी सिंह रिजाइन क्यों करते। तो यह हिसाब किताब रहा। तो अब जैसे जब rajiv gandhi को यह देखा जा रहा था कि बहुत ही बढ़िया, ये आप देख सकते हैं rajiv gandhi को मिस्टर क्लीन के रूप में माना जाता था कि भाई rajiv gandhi से बढ़िया कोई नहीं है, यंग डायनेमिक लीडर है rajiv gandhi. और एकदम से एक के बाद एक आंधियां आई और rajiv gandhi की जो इमेज है वो एकदम खराब हो गई। अब दोस्तों फिर इलेक्शंस आ गए। जब इलेक्शंस आ गए 1989 में इलेक्शंस आ गए, तो अब यहां पे क्योंकि ये सारी प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा हो गई, इलेक्शंस आए, कांग्रेस हार गई, एक सौ सत्तानवे सीटों पे कांग्रेस सिमट गई, कांग्रेस हार गई। जीता कौन? वीपी सिंह। मैंने अभी आपको बताया ना कि वीपी सिंह ने अपनी, मतलब इन्होंने इस्तीफा दे दिया था, और जब इन्होंने इस्तीफा दिया था ना तो इन्होंने जनता दल बना ली थी, अलग अलग इन्होंने पार्टी बना ली थी और एक सौ तिरालीस सीटें जीत के आए थे। तो वीपी सिंह प्रधानमंत्री हुए। अब 1989 के बाद की स्टोरी जो है वो हम कल जानेंगे। दो लेक्चर में दोस्तों मैं इसको खत्म कर दूंगा। कल हम 1989 से लेकर 2004 तक देखेंगे और परसों 2004 से लेकर 2021 मतलब अभी तक देखेंगे, ठीक है ना। याद रखिए कि ये देखिए, ये तो इंडियन आफ्टर इंडिपेंडेंस कोर्स में जाएगा ही जाएगा। साथ ही साथ एक और चीज आपको बता दूं कि मैंने ना ये कवर करवाई NCERT में। NCERT में भी क्लास ट्वेल्थ की जो हिस्ट्री है, इलेवेंथ की, उसमें इंडियन आफ्टर इंडिपेंडेंस दिया हुआ है। तो ये आपका दोबारा रिवीजन हो रहा है, आप वो भी जरूर देखिएगा। दोनों साथ में लेके चलेंगे, मजा आ जाएगी। तो ये दूसरी बार मैं आपको रिवाइज करवा रहा हूं, ओके। ये लेक्चर था दोस्तों, I hope आपको पसंद आया होगा। तो 1989 तक का एरा खत्म, और बाकी तो मैंने लगभग जितने भी लोगों के बारे में आपको बताया है सबकी बायोग्राफीज कवर की हुई है, तो आप वो भी देख लीजिएगा। This is Siddhant Agnihotri signing off.